जैहिन फ्रेंड्स मैं सौरब जहा आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे आज हम लोग SSC Phase 9 के एक्जाम को ध्यान में रखते हुए SSC के एक्जाम में बार बार पुछे जाने वाले General Knowledge के Most Important सवालों को देखेंगे साथी साथ इन सवालों से जुड़े संभावित प्रसनों को डिस्कस करेंगे जो आपके एक्जाम में पूछे जा सकते हैं आप सभी से अनुरोद करेंगे कि आप Class को अधिक से अधिक सेयर करें ताकि अधिक संख्या में बच्चे Class में आकर Class का लाब उठा सकें आप सभी से हंबल रिक्वेस्ट करेंगे कि आप Class में सारे सवालों के अंसर क्या करें और प्लीज Class को सपोर्ट करें Class को लाइक और सेयर अवस्य करें तो चलिए सुरू करते हैं Class और देखते हैं हमारा पहला सवाल सबसे बड़ा तारा मंडल, Constellation किसे माना जाता है? आपको बताना है सबसे बड़ा तारा मंडल कौन सा है? आंसर करेंगे सबसे बड़ा तारा मंडल कौन सा है आप जानते हैं आकास में वैसे तो अनेक धुन्दले तारे दिखाई देते हैं परन्तु उनमें कुछ चमकीले तारों के समूह होते हैं जिनकी कुछ विसेश आकर्टियां होती है जिनें तारा मंडल कहा जाता है और तारा मंडल का नाम उन आकृतियों के नाम पर रखे गए हैं जिनके समान इन तारा सम्हों की रचना होती है तो सबसे बड़ा तारा मंडल कौन सा है आप याद रखेगा हाइड्रा हाइड्रा जो है सबसे बड़ा तारा मंडल है तो आपका answer क्या होगा? सबसे बड़ा तारा मंडल कौन सा है? Hydra तारा मंडल जो है सबसे बड़ा तारा मंडल है. याद रखेगा. ठिक है? अगला सवाल ओरियन तारा मंडल को अन्य किस नाम से जाना जाता है आंसर करेंगे ओरियन तारा मंडल का दूसरा नाम क्या है ओरियन तारा मंडल का दूसरा नाम क्या है तो आप जानते हैं कि ओरियन तारा मंडल का दूसरा नाम है हंटर तो आंसर क्या होगा, option number A, hunter तो याद रखेगा कि जैसे कुछ परमुख तारा मंडल है और उसका कुछ नाम है वो आपको याद करना पड़ेगा ठीक है, जैसे अभी हम लोग देखें Orion तारा मंडल को क्या कहा जाता है hunter कहा जाता है, याद रखेगा इसके अलावा आपसे पूछ सकता है सब्तरिसी, सब्तरिसी यह नहीं उसा मेजर, उसा मेजर को क्या कहा जाता है सब्तरिसी इंदी में कहा जाता है सब्तरिसी या उसा मेजर का नाम क्या है तो याद रखना है great beer उसा मेजर को क्या कहा गया है great beer इसके लावा आपसे पूछेगा उसा माइनर तारा मंडल को क्या कहा गया है उसा माइनर तारा मंडल का नाम क्या है लिटिल बियर समझ मैं आया लिटिल बियर तो याद रखना उसा माइनर का नाम क्या है लिटिल बियर और उसा मेजर का नाम क्या है great beer ठीक है तो उसा मेजर का नाम है great beer और उसा minor का नाम है little beer ठीक है और ओरियन तारा मंडल को कहा जाता है great hunter जो यहाँ पर लिखा हुआ है तो ओरियन तारा मंडल का नाम क्या है great hunter यानि hunter बोल सकते हैं याद रखना है तो आपको याद रखना है ओरियन तारा मंडल को हंटर के नाम से जाना जाता है इसके अलावा यहां से कुछ और सवाल आपको याद रखना है जो एकजाम में पूछ सकता है आप जानते हैं कि तारों का रंग उसके तापमान को बताता है तारों का रंग क्या बताता है तारा का जो रंग होता है वो उसके किसको बताता है टेंपरेचर को बताता है तो याद रखना है कि तारा का रंग उसके टेंपरेचर को बताता है याद रखना है तारों द्वारा मुक्त उसमा के आधार पर उनकी उम्र ग्यात की जा सकती है जै अगर कोई तारा नीला और सफेध है तो वो युवा तारा है आद्य तारा है ठीक है पूस्ता ये सवाल अगर कोई तारा लाल दिखता है आपको तो इसका मतलब आपको याद रखना है वो विरिध तारा है याद रखना है जो लाल कलर का तारा होगा वो विरिध तारा होगा ठीक है, और जो नारंगी color का ताड़ा होगा, वो प्रोड ताड़ा होगा, ठीक है, तो यह आपको याद रखना है, कि तारों का, तारों द्वारा मुक्त उस्मा के आधार पर तारों की उम्र ग्यात की जा सकती है, नीला और सफेद तारा, युवा तारा होता है, नारंगी त आप जानते हैं ठीक है और आपको एक चीज और याद रकना है चंद्रसेखर सीमा के बारे में, कुझी भारतिये मुल्के अमेरीकिक खगोलगय थे सचंद्रसेखर और अश्चंद्रसेखर जी ने स्वेत्वामन तारों के जीवन अवस्था के बारे में सिध्धान प्रतिपादन क्या था तो चंदरसेखर सीमा किन के द्वारा दिया गया है तो याद रखना है एस चंदरसेखर के द्वारा और चंदरसेखर सीमा क्या होता है तो आपको याद रखना है चंदरसेखर सीमा के अनुसार 1.44 सौर दरेमान ही स्वेत वामन के दरेमान की उपरी सीम सबसे नजदीक का तारा कौन सा है तो बताईए सुरी के बाद सबसे नजदीक का तारा कौन सा है प्रोक्सिमा सेंचूरी याद रखना है सुरी के बाद सबसे नजदीक का तारा कौन सा है प्रोक्सिमा सेंचूरी तो याद रखना है सुरी के बाद सबसे नजदीक का तारा है प्रोक्सिमा सेंचूरी कितनी दूरी पे है प्रोक्सिमा सेंचूरी कितनी प्रकास वर्स दूर पर है प्रोक्सिमा सेंचूरी ठीक है प्रोक्सिमा सेंचूरी तो याद रखना है कि सुरी के बाद सबसे नजदीक का तारा है प्रोक्सिमा सेंचूरी और ये कितना दूर है तो आपको याद रखना है च एक सवाल कि God particle क्या होता है तो आप जानते हिक्स बोसोन कन को God particle कहा जाता है याद रखेगा ठीक है और एक सवाल याद रखना है कि आधुनिक खगोल सास्तर का जनक किन को कहा जाता है बताएं कोपर निकस को कापणिकस कहा के थे?friend कि खगोल सास्तर का जनक कहा जाता है कोपर निकस को कौपर निकस खगोल सास्तर का जनक कहा जाता है याद रखेगा और कैपलर को नवीन खगोल सास्तर का जनक कहा जाता है याद रखेगा और कैपलर ने ग्रहों के गती का नियम दिया है और कौपर निकस ने सुरी केंद्री सिधान्त दिया है तो कौपर निकस जी के बारे में याद रखेगा कौपर निकस ने सुरी केंद्री सिधान्त दिया ह तो अगर आपसे ये भी पूच देता है कभी कि Black Hole की भविस्वानी सबसे पहले किस नहीं किया तो याद रखना है 1916 इस वी में Albert Einstein ने सापिक्स्ता के सिधानत के माध्यम से पहली बार Black Hole की भविस्वानी की थी ठीक है इसको भी याद रखना है और important है ये ठीक है चलिए तो अ Stephen Hawkins के बारे में आप जानते हैं कि Stephen Hawkins का उनके त्वारा जो किताब लिखा गया थे A Brief History of Time याद रखना है A Brief History of Time पुस्तक के लिखक Stephen Hawkins थे इसके अलावा The Theory of Everything पुस्तक के लिखक Stephen Hawkins थे और Stephen Hawkins ने 1974 इस वी में अपनी सबसे प्रसिद्धोज काले विवर विकीरन उतसरजन क करते हैं का प्रतिपादन किया था याद रखेगा ठीक है इसके लावा Einstein के तवारा कौन सा पुस्तक लिखा गया था तो The World As I See It The World As I See It पुस्तक के लिखक है Albert Einstein ठीक है तो याद कर लिजेगा चलिए अगला सवाल देखते हैं उमीद करेंगे समझ में आया होगा तो क्लास को एक बार like कर दीजेगा ताकि और भी बच्चे क्लास को एक बार share कर दीजेगा ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें अगला सवाल bend your back वाक्यांस का प्रयोग किस खेल में किया जाता है तो आंसर करेंगे bend your back यह जो वाक्यांस है किस खेल में उप्योग किया जाता है bend your back ए क्रिकेट में किया जाता है ठीक है तो आपका सही आंसर क्या है ऑप्सन नमबर भी याद रखना है सही आंसर होगा ठीक है ठीक है याद रखना है इसके अलावा क्रिकेट से देखी कुछ सवाल आपको पूछ सकता है जैसे आपको याद रखना अंडर 19 2020 का जो क्रिकेट वर्ल् 2020 में जो हुआ था ठीक है वो कौन जीता था बता देंगे आप बांगलादेश ठीक है यह important सवाल है तो याद रखना है under 19 cricket world cup 2020 किस ने जीता था तो बांगलादेश ने जीता था ठीक है और उस समय बांगलादेश के कप्तान कौन थे पूछ सकता है तो अकबर अली ठीक है तो यहां पर लिख लिजेगा आप कि जीता कौन था बांगलादेश और हम लोग जो है उपविजेता थे ठीक है भारत उपविजेता था और हमारी टीम की कप्तानी किस ने किया था प्रियम गर्ग नाम सुने होंगे आप लोग प्रियम गर्ग का IPL भी साइद खिलते हैं है ना बारत उपविजेता था याद रखना उपविजेता इंपोर्टेंट सवाल है तो याद रखना और 19 क्रिकेट वोल्ड कप 2020 का विजेता बांगलादेश था अकबर अली और भारत उपविजेता था बारत के कप्तान थे प्रियम गर्ग ठीक है और ब्लेयर आपडुँ क्या क्या आपसे पूछ सकता है ICC महिला T20 World Cup बताएगा कौन जीता था ICC महिला T20 World Cup यह important है ICC महिला T20 World Cup याद रखना है ICC महिला T20 World Cup आस्टेलिया जीता था और भारत उपीजेता था तो यहां भी भारत जो है फाइनल में हार जाता है ठीक है और काफी सालों से हम लोग वारत जो है तो याद रखना है और याद रखना है और इंडिया की कप्तान कोन थी हर्मन पीत कौर ठीके तो आई सेसी T20 World Cup किसने जीता तो आस्टेलिया ने जीता भारत को हरा कर आप याद रखेंगे इसके अलावा आपसे क्या पूछ सकता है तो इसके अलाव आपको याद रखना है IPL का कौन सा टीम का मालिक का नाम क्या है ठीक है हो सकता है आने वाला एक्जाम में पूछ दे आप से ठीक है जैसे रॉयल चलेंजस पैंगलोर के मालिक का नाम क्या है महेंद्र कुमार सर्मा तो इसी तरह आपको याद रखना है तो यह आप याद रखेगा इंपोर्टेंट पूछ सकता है ठीक है और आपको पता होगा जो 2019 में जो क्रिकेट वर्ल्ट कप हुआ था कौन जीता था? इंगलेंड जीता था कहां पर हुआ था इंगलेंड और विल्स में हुआ था ठीके किस आधार पर विजेता गोसित किया गया था तो Super Over में अधिक संख्या में जो čौका लगाया था वही टीम जीता था तो England ने Super Over में अधिक चौका लगाया था जिसके बज़े से वो जीत जाता है ठीक है, समझ में तो याद रखना है कि 2019 World Cup Cricket का किस नहीं जीता था तो England नहीं जीता था ठीक है, और Final में Man of the Match कौन रहे थे Ben Stokes, चलिए, अब अगला सवाल देखते है उमीद करेंगे समझ में आ गया होगा, Band Your बैक वाक्यांस का प्रियोग कहां पर किया जाता है तो Cricket में किया जाता है याद रखेगा, ठीक है Class को एक बार Share कर दीजेगा, ताकि और भी बच्चे Class में आ जाएं और Class का लाग उठा सके अगला सवाल निम्निलिखित भारतियों में से कौन जापान में डाटिंग टन हॉल इस्कूल के संस्थापकों में से एक थे कौन से ऐसे वैक्ति हैं जिन्होंने डाटिंग टन जिन्होंने डाटिंग टन हॉल इस्कूल के स्थापना जापान में की थी अच्छा सवाल है, अंसर करेंगे तो याद रखना है रविंद नाट टेगोर जी के द्वारा जापान में डाटिंग्टन हॉल इसकूल के अस्थापना की गई थी और रविंद नाट टेगोर जी के बारे में आप सभी जानते हैं कि रविन्नाट टेगोर जी को विस्व कभी कहा जाता है विस्व कभी कहा गया है रविन्नाट टेगोर को कभी गुरु कहा गया है है तो याद रखना है इसके अलावा आप जानते हैं कि रविन्नाट टेगोर जी के द्वारा शांती निकेतन के अस्थापना की गई थी पस्च पूछेगा अब कुछ इंपोर्टेंट आपको यहां से बता देते हैं क्योंकि चारों महान वेकती हैं और यहां से सवाल क्या-क्या आपका पूछ सकता है ध्यान दिजेगा आपसे पूछेगा आपसे पूछ सकता है रहनुमाई माजदायन सभा के संस्थापक कौन है रहनुमाई माजदायन सभा के संस्थापक कौन है दादा भाई नरोजी याद रहेगा रहनुमाई माजदायन सभा के संस्थापक कौन है दादा भाई नरोजी दादा भाई नरोजी इंडियन नस्नल अंग्रिस सब्द कौन देते हैं दादा भाई नो जी भारत में पहली बार रास्टी आय और प्रतिवेक्ति आय का आकलन किसने किया था दादा भाई नो जी ने रहनुमाई माजदयन सभा के अस्थापना की थी दादा भाई नो जी को ग्रेंड उल्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है भारतिय राजनिती का पितामा कहा जाता है याद रखेगा ठीक है पूसता है यह सब सवाल इसले बता दिये और यहां से पूछेगा अहमदिया आंदोलन के संस्थापक कौन थे बता दीजेगा अहमदिया आंदोलन का गूल सकता है एक सवाल आपको याद रखना भारत इस्त्री मंडल बॉरह कि अनसर करेंगे भारत इस्त्री मंडल के स्थापना किनके दवारा की गई थी तो याद रखना है सरलाबाई देवी चौधरानी सरलाबाई देवी चौधरानी ठीक है इंपोर्टेंट सवाल है सरलाबाई देवी चौधरानी तो भारत इस्त्री मंडल के स्थापना सरलाबाई देवी चौधरानी जी के द्वारा क्या गया था सरलाबाई देवी चोधरानी के द्वारा भारत इस्त्रिमंडल के स्थापना की गई थी, कहां पिक्या गया था तो इलहाबाद में याद रखेंगे, ठीक है, रहनुमाई माजदायन सभा के स्थापना बंबई में की गई थी, दादा भाई नरोजी के द्वारा 1851 में, ठीक है उसको भी आप याद रखेगा, इंपॉर्टेंट है, एहमदिया अंदुलन कभ हुआ था, तो एहमदिया अंदुलन याद रखना है, मिर्जा गुलाम एहमद के द्वारा गुर्दासपूर पंजाब में हुआ थे 1889 में, ठीक है, इसके लाबा अभिनव भारत, अभिनव भ भारत के स्थापना वीडी सवरकर के द्वारा की गई थी, याद रहेगा, वीडी सवरकर विनायक दामुदर सवरकर के द्वारा अभिनव भारत के स्थापना 1904 इस्वी में क्या गया था, Servants of Indian Society, फटा-फटा बताएंगे, Servants of Indian Society के संस्थापक कौन है, Servants of Indian Society, ठीक है, Servants of Indian Society के संस्थापक कौन थे, तो दादा भाई नरोजी हैं, या गोपाल कृष्न गोखले हैं, या महतमा गांधी हैं, अंसर करें, तीनों में से कौन सा अंसर होगा, Servants of Indian Society या Servants of Indian Society, ठीक है, तो Servants of Indian Society के संस्थापक कौन है, तो याद रखना है, जी के गोखले, महतमा गांधी के राजनितिक गुरू थे, गोपाल कृष्न गोखले, ठीक है, महतमा गांधी के राजनितिक गुरू थे, गोपाल कृष्न गोखले, गोपाल कृष्न गोखले ंजञें ने Servants of Indian Society के स्थापना की जीके गोखली के दवारा Servants of Indian Society के अस्थापना की ती याद रखेगे एंगे जो इंपोर्टेंट था याद रखेगा इसके अलावा बहुत पूस्ता आरे समाज के संस्थापक कौन है तो आप जानते हैं द्यानंद सरश्वती जी के द्वारा आरे समाज के स्थापना की गई थी द्यानंद सरश्वती ने सत्यार्थ प्रकास नमक पूस्तक की रचना की है स्थापना कहां पी की गई थी बंबई में कब किया गया था 1875 में ठीक है तो आरे समाज के स्थापना 1875 इस्वी में स्वामी द्यानंद सरश्वती जी के द्वारा किया था द्यानंद सरश्वती ने सत्यात प्रकास नामक पूस्तक की रचना की है अप याद रखेगा ठीक है तो यही सब सवाल एक्जाम में बहुत पूसता है, पूना सारवजनिक सभा के संस्थापक कौन थे, महादेव गुविंद रानाडे, ठीक है, और महादेव गुविंद रानाडे ने पूना सारवजनिक सभा के स्थापना 1870, इस्वी में की थी, याद, मतलब किये थे वो, याद रखना है, सत्य सुदक समाज बहुत पूसता है, तो आप अंसर कीजेगा, सत्य सुदक समाज के संस्थापक कौन थे, ठीक है, सत्य सुदक समाज के संस्थापक कौन थे, तो याद रखना है, जोतिबा फूले, तो याद रखना है सत्य सोदक समाज के स्थापना जोतिबा फुले के द्वारा की गई थी कहां पी किया गया था तो पूने में किया गया था 1873 इस्वी में ठीक है तो 1873 इस्वी में 1873 इस्वी में सत्य सोदक समाज के स्थापना जोतिबा फुले जी के द्वारा की गई थी याद रखेंगे ठीक है तो इतना सवाल यहां से भी याद रखेंगे बाद में फिर हम लोग देखेंगे ठीक है तो यह सवाल आपको समझ में आ गया ठीक है तो आंसर याद रखना है option number D, Ravindna Tagore बागी स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा किसका अस्थापना किया गया था तो बताए रामकृष्ण मिशन रामकृष्ण मिशन के अस्थापना स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा की गई थी राम कृश्न मीषन के संस्थापक कौन थे स्वामी विवेकानंद जिने 1897 में अपने गुरु राम कृस्ण परमहनत। कूँ को याद करते वे राम कृश्न मीष्न के स्थापना की थी ठीक है? तो स्वामी वेकानंद जी के जी का बचपन का नाम नरेंदर दत और याद रखना है कि रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन स्वामी वेकानन्द 1897 में रामकृष्ण मिशन के स्थापना फिर आप से पूछेगा सिकागो में इनका विश्व परसिद्ध जो भासन था ठीक है वो कब दिया गया तो 1893 इस स्वी में फरवर्ड ब्लोग के स्थापना सुभास चंद्र बोज जी के द्वारा क्या गया था और भी आप जानते हैं कि सुभास चंद्र बोज जी इंडिया नस्नल कॉंग्रेस के दो बार अध्यक्ष बनते हैं कब-कब 1938-1949 में याद है ना 1938 का जो है कौन सा अधिवेशन है 1949 का कौन सा अधिवेशन आप बताइगा 1938 अधिवेशन 1949 अधिवेशन तो आपको याद रखना है सुभास चंद्र बोज लगातार दो बार इंडिया नस्नल कॉंग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं एक बार 1938 में 1938 का हरीपूरा अधिवेशन और 1949 का तृपूरी अधिवेशन स कारण सुभास चंद्र बोज जी 1949 तिरपूरी अधिवेशन से क्या करते हैं इस्टीफा दे देते हैं बाद में डॉक्टर राजंदर परसाद जी को अध्यक्ष बनाया जाता है इंडिया नस्नल कॉंग्रेस का याद रखेगा और इसी साल 1949 में ही सुभास चंद्र बोज जी सपोर्ट कुझे आगला सवाल समुमों में सामिल होने वाला अन्तिम यी राष्ट कौन सा है आपको वताना है जी याद रखना एक लेयो नहीं को याद रखना है Britain देखें लिखा यहाँ पर बताएगा G7 में कौन-कौन सदस है तो एक तो अमेरिका सदस से है Britain सदस से है इसका France सदस से है G7 का Canada सदस से है ठीक है Japan सदस से है Italy सदस से है और जर्मनी सदस से है समझ में आया तो अगर आपसे पूछेगा G7 के कितने देश सदस्य है तो नाम से पता चल रहा है अंसर क्या होगा G7 के कितने सदस्य देश है तो France, Canada, Japan, Italy, Germany कितना हो गया 2-2-4-1-5 और 2-7 तो 7 सदस्य देश है अब इसका एक चीज़ देखिए ये तो सदस्य है ही नहीं ये तो है ही नहीं तो ये दोनों तो आंसर होई नहीं सकता है क्योंकि आपसे पूछा है कि G7 में सामिल होने वाला अंतिम राष्ट कौन सा है तो या तो अमेरिका या तो ब्रिटेन और ब्रिटेन पहले से है तो याद रखना है यहाँ पर आंसर क्या होगा अमेरिका तो option number A आपका जो है वो सही आंसर होगा याद रखेगा समझ में आया तो याद रखना है G7 मैं कौन-कौन से देश सामिल है G7 मैं फ्रांस, कनाड़ा, जापान, इटली, जर्मनी, अमेरिका, ब्रिटेन, ठीक है, चली, अगला सवाल देखते हैं, हाल ही में, सुरू की गई, पिस्व निधी, M. योजना के तहट, स्ट्रीट वेंडरों को, कितने रुपे तक रिन परदान किया जाएगा, आंसर करेंगे, एक स्किम सुरू किया गया है, पिस्व निधी, M. योजना, और इसके तहट, स्ट्रीट वेंडरों को, कितने रुपे तक रिन दिया जाएगा चल्ट करें तो याद रखना है आप से पूछा गया है प्यूर्ट स्ट्म रुपपे तक का रिन पर्दान किया जाएगा चीक है च्छार ल loro द्रे याद रखना है आंसर क्या होगा option number B सही answer होगा 10,000 ठीक है तो PM सौनिधी योजना के तहट street vendor को 10,000 रुपय तक का रिन परदान किया जाएगा तो option number B आपका सही answer होगा ठीक है English में ठीक लिखा हुआ है समझ में आ रहा है तो PM सौनिधी scheme PM सौनिधी scheme के तहट street vendors को कितिना रुपया रिन दिया जाएगा तो 10,000 याद रखना है अगला सवाल Britain में भारत के नए उच्चायुक्त किन्हे न्यूक्त किया गया है बताएंगे who was appointed the new high commissioner of India to Britain Britain में भारत के नए उच्चायुक्त कौन न्यूक्त किये गये है तो याद रखना अगला सवाल MSME छेत्र की नई परिभासा के नुशार कितने रुपय के निवेस पर उद्यम को माइक्रो स्रेनी में रखा जाएगा तो आंसर करेंगे MSME स्रेनी की नई परिभासा के नुशार कितने रुपय के निवेस पर उद्यम को माइक्रो स्रेनी में रखा जाएगा तो आंसर क्या होगा Option number B 1 करोड याद रखना है MSME छेत्र की नई परिभासा के अनुशार 1 करोड के निवेश पर उद्यम को माइक्रो स्रेनी में रखा जाएगा ठीक है तो option number B MSME की नई परिभासा के अनुशार 1 करोड रुपे के निवेश पर उद्यम को माइक्रो स्रेनी में रखा जाएगा अगला सवाल ACI छेत्र के लिए common wealth short story price जीतने वाली लेखिका है आंसर करेंगे ACI छेत्र के लिए common wealth short story price जीतने वाली लेखिका का नाम क्या है तो याद रखना है कृतिका पांडे याद रहेगा कृतिका पांडे ठीक है तो ACI छेत्र के लिए common wealth short story price जीतने वाली लेखिका है कृतिका पांडे याद रखेंगे अगला सवाल निम्न राज्यों में से किसे खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 की मेजबानी सोपी गई है तो आंसर करीजेगा खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 की मेजबानी कौन करेगा ठीक है अच्छा सवाल है पूस्ता है बहुत जादा तो आप आंसर करेंगे खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का मेजबानी कौन करेगा तो सफ़ीग अंसर क्या होगा अपसिन नमबर A हर्याना याद रखेंगे 2021 खेलो इंडिया यूद्गेम की मेजबानी हर्याना कर रहा है अगर आपसे पूचता है दूसरा याद रखना है 2020 का याद रखेगा ठीक है 2020 आपको बताएतने है क्योंकि भूल गए होंगे तो पुछेगा आपसे खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 तो अगर 2020 के बारे में पुछेगा खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 का कौन सा संस्करन था ये तीसरा संस्करन तो याद रखना है खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 थर्ड संसकरन था ठीक है खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 थर्ड संसकरन था याद रखना है और इसका आयोजन कहा हुआ था गुवाहटी में तो खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 कहा हुआ था गुवाहटी में आसाम में ठीक है तो खेलो इंडिया यू यह तो ठीक है याद रहेगा इसके अलाव आपसे पूछेगा कि खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 में जो संपन हुआ था गुवाटी में इसमें पहले नंबर पे कौन रहा था तो महारास्ट रहा था दूसरे नंबर पे हर्याना रहा था और तीसरे नंबर पे दिल्ली रहा था ठ है याद रखना है और एक सवाल और याद रंखेगा पहली पार खेलो इंडिया यूझिवर्सिटी गेम का युजन कहा हुआ था पहली बार ये सब आप लोग भूल गये होंगे ठीक है तो यह Лेक्री निजए सब याद रखना है पहली बार खेलो इंडिया पहली बार खेलो इंडिया युनिवर्सिटी गेम्स का यूजन कहा हुआ था क्योंकि आप देखी रहे एक्जाम तो ले ही ने रहा है सही डंग से है ना तो बच्चा पढ़ता तो है लेकिन भूली जाता है युनिवर्सिटी गेम्स का यूजन तो आपसे पूछेगा गेम्स का यूजन ठीक है पहली बार खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स का यूजन बताना है कब हुआ था मतलब कहां पे हुआ था भूवनेश्वर उडिसा में ठीक है तो याद रखना है पहली बार याद रखना है पहली बार खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स का यूजन भूवनेश्वर उडिसा में हुआ था ठीक है तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 की मेजबानी हर्याना ठीक है चलिए अगला सवाल देखते है दबुद्धा एंडिस धम पुस्तक के लेखक कौन है तो आप सभी जानते हैं फटा फटा आंसर कीजेगा दबुद्धा एंडिस धम पुस्तक के लेखक है बी आर अम्बेटकर बी आर अम्बेटकर जी के द्वारा लिकित पुस्तक है याद रहेगा तो दफधा and his dham पुस्टक के लिख़ग है बी-ार अंबेट कर इसके अलावा आप जानते है पाकिस्तान और पाकिस्तान फॉर्दी पार्टिसन औफ अनुडि कर भी है भी आर अंबेट कर थैगे तो यह भी याद रखेगा पुस्तक के लेखक बियार अमबेट कर पाकिस्तान फॉर्दी पार्टिसन ओफ इंडिया पुस्तक के लेखक बियार अमबेट कर अनाई हिलेशन ओफ कास्ट ये इंपोर्टन्ट है अनाई हिलेशन ओफ कास्ट ठीक है अनाई हिलेशन of caste पुस्तक के लेखक कौन है तो annihilation of caste पुस्तक के लेखक है BR Ambedkar ठीक है तो annihilation of caste पुस्तक के लेखक BR Ambedkar और आप जानते हैं कि 26 नॉवंबर को क्या मनाया जाता है 26 नॉवंबर को कानून दिवस मनाया जाता है मतलब सविधान दिवस मनाया जाता है तो याद रखना है 26 नॉंबर को सविधान दिवस मनाया जाता है 26 नॉंबर को हम लोग क्या करते हैं सविधान के परचार परसार को याद करते हुए ठीक है यनि सविधान के 50% को बहावा देने के लिए 26 नवंबर को हम लोग सविधान दिवस के रूप में celebrate करते हैं ठीक है अगर आपसे पूछेगा पहली बार सविधान दिवस कब मनाये गया तो आप answer क्या करेंगे और क्यूं मनाय गया था बता दीजे अच्छा सवाल है पूस्ता एक्जाम में ठीक है तो आपको याद रखना है कि 26 नौंबर भारत में सविधान दिवस की रूप में मनाय जाता है और पहला सविधान दिवस जो है 2015 में मनाय गया था अम्बेटकर जी की 125 जैनती के उपलक्ष में पहली बार 26 नौंबर 2015 को सविधान दिवस की रूप में मनाय गया था ठीक है तो 26 नौंबर सविधान दिवस पहला सविधान दिवस कब मनाय गया 2015 में क्यों मनाय गया अम्बेटकर जी के 125 वी जनती को याद करते हुए और सविधान के परचार परसार के लिए 26 नॉंबर का दिन चुना गया है याद रखेंगे ठीक है बाकी जवाहरलाल नहरू जी के द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया है तो आप जानते हैं बताएए जवाहरलाल नहरू जी के द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया है तो आप जानते हैं डिसकवरी ओफ इंडिया पुस्तक के लिखा कौन है जवाहरलाल नहरू याद रखेगा सरुजनी नाइडू सरोजनी नाइडू के द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया तो Golden Threshold Golden Threshold की लेखी का कौन है सरोजनी नाइडू Songs of India Songs of India की लेखी का कौन है तो इसको याद रखेगा Songs of India बाकी Golden Threshold आप सब जानते होंगे Songs of India पुस्तक के लेखी का कौन है तो याद रखना है Songs of India अनहेपी इंडिया पुस्तक के लिखक कौन है आप बताएंगे अनहेपी इंडिया पुस्तक के लिखक है लाला लाजपतराय और आप जानते हैं कि साइमन कमिशन 1928 में भारत आये था और साइमन कमिशन में साथ सदसे थे और साइमन कमिशन के साथों शदसे जो थे वो अंग् चार्ज के तौरान गंभी रूप से चोट लग गया था और ये इनका कुछ महिने के बाद निधन हो गया था तो याद रखना है अन्हापी इंडिया पुस्तक के लिखक है लाला लाजपतराई और इनका संबंध किस से है साइमन कमिशन से ठीक है कैसे संबंधित है साइमन कमि सचिंद्र सान्याल इंडिया डिवाइड़ पुस्तक के लिखक कौन है राजंदर परसाद इंडिया डिवाइड़ पुस्तक के लिखक कौन है इंडिया डिवाइड़ मिटा देते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा आराम से ही बताते हैं चलिए हम लिख दे रहे हैं कुछ तो सचिंद्रनाथ सान्याल जी के द्वारा बंदी जिवन पुस्तक की रचना की गई थी इंडिया डिवाइड़ पुस्तक के लिखक है राजंद्र प्रसाद याद रखना है शत्यार्थ प्रकास पुस्तक के लिखक है दयानंद शर्श्वती इंडिया विन्स फ्रीडम पुस्तक के लिखक है दादा भाई नरोजी इंडिया विन्स फ्रीडम पुस्तक के लिखक कौन है बताएंगे इंडिया विन्स फ्रीडम मौलाना अबुलकलाम आजाद तो आपको याद रखना है इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के लिखक हैं मौलाना अबुलकलाम आजाद और आप जानते हैं कि मौलाना अबुलकलाम आजाद इंडिया नस्नल कॉंग्रेस के सबसे युवा अधक्ष बने थे तो याद रखना ह अगष्टुशओ का या फचा freedom कोन थे मौलाना अडिवेश्टू पिर पूचेगा शाय वरस्तक इंड्योन नेसफ़ अधक्षू कunya एध सो चारी रामगर अडिवेश्टू एक जगए याद होना चाहिए क्योंकि एक्जाम में महानवेक्ति से जुड़ा हुआ जो भी important facts से उसको एक जगए याद रखेगा कुछ भी पूछ सकता है तो इतना आप याद रखे बाकी आपसे पूछ सकता है The Bunch of Old Letters The Bunch of Old Letters के लेखक कोन है जवाहरलाल नहरुजी के द्वारा लिखित है The Bunch of Old Letters याद रखना है ठीक है इसके लावा Riddles and Hinduism Riddles in Hinduism Riddles in Hinduism के लेखक कोन है BR Ambedkar याद रखेंगे हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कोन है महातमा गांधी ठीक हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कोन है महातमा गांधी गोखले माई पॉलिटिकल गुरू के लेखक कोन है महातमा गांधी तो हिंद स्वराज और गोखले माई पॉलिटिकल गुरू पुस्तक के लेखक है महातमा गांधी याद रखना है गीता रहा से पुस्तक के लिखक कौन है ये important सवाल है गीता रहा से पुस्तक के लिखक कौन है तो बाल गंगादर तिलक बीजी तिलक मराथा और केसरी पत्रिका का संपादन बाल गंगादर तिलक जी के द्वारा किया गया था उनिशो सोला में बाल गंगाधर तिलक जी ने हमरू लिख के स्थापना की थी तो याद रखना है गीतारह से पुस्तक के लेखक है बाल गंगाधर तिलक ठीक है तो गीतारह से पुस्तक के लेखक बाल गंगाधर तिलक ठीक है इतना याद रखे इंडियन इस्ट्रगल पुस् पुस्तक के लिखक है वेलेंटाइन सिरोल भावानी मंदिर यह important है भावानी मंदिर के लिखक कौन है तो याद रखना वारिंद्र कुमार घोस ठीक है भावानी मंदिर के लिखक कौन है वारिंद्र कुमार घोस ठीक है चलिए तो इतना सवाल याद रखे बाकी बाद में तो प्लीज क्लास को आप लोग सपोर्ट किजिए अगला सवाल ब्लीडर सब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है तो पता है तो बते ये ब्लीडर सब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है ठीक है ब्लीडर सब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है ठीक है तो बता सकते हैं आप ब्ली प्लीडर सब्दू बीडर सब्दू की स्खिल से जुड़ा वगए है बॉग्संग से जुड़ा हुआ है जो आपको आपको यहां जानते हैं प्लीडर सब्दू की स क्ल्ड़ा हुआ है ठीक है बहुत सारा cup वगेरा होता है जो आपको याद रखना है cup याद रखना है terminology याद रखना है और कौन-कौन से महान player है किस खेल से जुड़े हैं किस खेल में कितना player होता है यह सब आपको याद रखना है player का nickname वगेरा पूचता है exam में ठीक है तो यहाँ पर आपसे blow, bounce ठीक है bleeder यह सब जो है boxing से जुड़ा हुआ कुछ term है ठीक है swimming से जुड़ा हुआ term कौन सा है जो पूचता है वो हम बता देते हैं swimming से जुड़ा हुआ term कौन सा है एक आपसे पूचता है stroke ठीक है breast stock breast stock जो है तेराकी से जुड़ा हुआ सब्द है तो याद रखना है breast stock त तो वहां से याद रखेगा इस टोक नाम जहां पर आएगा जो टर्म आएगा किसी खिल में तो याद रखना वो तर्मिनोलोजी होगा तो आप आंख मुन के अंसर कीजिएगा तेराकी समझ में आया इसको याद रख लीजिएगा हो गया बाकी और क्या पूछ सकता है क्रिकेट सभी को पता है ठीक है और बॉलीवल बॉलीवल में बताना है आपको कि वॉलीवल में कितने प्लेयर होते हैं कमेंट किजिएगा वॉलीवल में कितना प्लेयर होता है याद रखना है ठीक है वॉलीवल में 6 प्लेयर होता है याद तो अगर आपसे पूछेगा, रगभी फुटबॉल में कितना होता है, रगभी फुटबॉल में 15 प्लेयर होता है, रगभी फुटबॉल में 15 प्लेयर होता है, रगभी फुटबॉल कहां का रास्टे खेले, स्कॉटलेंड का है, ठीक है, और बेजबॉल अमेरिका का रास्टे याद रखना है baseball अमेरिका का रास्थी खेल è be sball में 9 खिलाडी होता है rugby… football…икント scheduling में 15 खिलाडी होता है लगभी… लगभी… तो आराम में 4 खिलाडी होता है में लृटर और रास्थी खेलाडी होता है वाटर पोलो में कितना खिलारी होता है, साथ खिलारी होता है, जल्दी इसलिए बता रहे हैं रिवीजन करवा रहे हैं आपको ठीक है तो आपको यह सब याद होना चाहिए ठीक है बास्केट बॉल में कितना खिलारी होता है तो पांच खिलारी होता है याद रखना है बास्केट बॉल में अगला सवाल चेपू किसका एक अनूठा सांस्कृतिक परतीक है तो आंसर करेंगे चेपू कहा का एक अनूठा सांस्कृतिक परतीक है अब देखिए जो आप्सन दिया हुआ है चारो देश आप जानते हैं किसका एक अनूठा सांस्कृतिक परतीक है याद रखना है अब देखिए नेपाल से सवाल क्या बनेगा तो नेपाल चीन और भारत के बीच में बफर इस्टेट के रूप में हिमाले की गोध में इस्तित एक परवतिय देश है ठीक है और आप जानते हैं कि नेपाल के साथ कौन-कौन सा राज्य सटा हुआ है इंपोर्टेंट सवाल है नेपाल के साथ कितना राज्य बॉर्डर सेर करता है तो आपको पढ़ा है न कितना एक तो यूके करता है मतलब उत्राखंड हो गया दूसरा याद रखना है यूपी करता है बिहार करता है सबसे बड़ा बाउंडरी नेपाल के साथ बिहार सेर करता है ठीक है बिहार करता है इसके अलावा सिक्किम करता है और पस्षिम मंगाल करता है तो पांच राज्य आपको याद रखना है कि पा डबलू बी बिहार और सिक्किम सबसे बड़ा बॉर्डर शेयर करता है नेपाल के साथ बिहार आप याद रखेगा बिहार में कौन-कौन सी नदी बहती है तो काली नदी बिहार में बहती है याद रखना है कोसी नदी बिहार से नेपाल से निकलती है आप जानते हैं कोसी नद और मांट एवरेस्ट आप जानते कि नेपाल में मांट एवरेस्ट है और मांट एवरेस्ट दुनिया की सबसे उची चोटी है नेपाल में मांट एवरेस्ट को सागर माथा कहा जाता है और भी नेपाल में चोटी है जैसे कि एक तो मांट एवरेस्ट हो गया धोला गिरी धोला महाभारत स्रेनी कहां पर है तो महाभारत स्रेनी नेपाल में है इसके अलावा क्या पूछ सकता है कि नेपाल में कौन-कौन जंजाती के लोग निवास करते हैं तो नेपाल में गोर्खा जंजाती के लोग निवास करते हैं तो नेपाल में सेर्पा भूटिया और गोर्खा जं लुम्बनी कहां पे है तो जानते हैं आप लोग याद रखना है लुम्बनी नेपाल में है लुम्बनी कहां पे है बहुत धर्म का बहुत ही महत्पुर्ण अस्थल है तो लुम्बनी नेपाल में है याद रखना है चितवन नेशनल पार्क कहां पे है चितवन नेशनल पार्क चितुबन नेशनल पार्क नेपाल में है सागर्माथा नेशनल पार्क कहाँ है नेपाल में है याद रखना है, ठीक है तो answer आपको समझ में आ गया चेपू, नेपाल का एक अनूथा संस्कृतिक पतीक है अब भूटान के बारे में पूछेगा लेंड आफ थंडर वोल्ट लेंड आफ थंडर वोल्ट किसे कहा जाता है तो भूटान को लेंड आफ थंडर वोल्ट कहा जाता है भूटान की राज़ानी थिंपू है आप जानते हैं और भूटान भूटान जो है विस्व का एकमात्र ऐसा देश है जो अपने आर्थिक विका याद रखना है भूटान का सीमा जो है चीन के साथ लगता है भारत के साथ लगता है भारत का असम जो है असम और लिग देते हैं भारत का कौन-कौन राज भूटान के साथ बॉर्डर सेयल करता है ठीक है पूस सकता है तो भारत का आसाम आसाम जो है भूटान के साथ बॉर्ड आया समझ में तो यह चार राजी जो है भूटान के साथ border share करता है तो चार राजी याद रखना है कि भूटान के साथ border share करता है कौन-कौन आसाम, वेस्ट बिंगॉल, अवभूआचल परदेश और सिक्किम, याद रहेगा इंपोर्टेंट इसको आप याद रख लिजेगा ठ पहले नाम क्या था इसका वर्मा नाम था मतलब बर्मा नाम था याद रखना है और म्यामार भारत इवं बांगला देश के पूरु में तथा चीन के दक्षिन में इस्तित है म्यामार को क्या कहा जाता है स्वर्ण पैगोडा का देश कहा जाता है क्या कहा जाता है स्वर्ण पै इरावदी नदी म्यामार की जीवन रेखा कहलाती है और म्यामार का पुराना नाम बर्मा है म्यामार को स्वर्ण पेगोडा का देश कहा जाता है याद रखेगा ठीक है याद रहेगा important था यह अब बांकी चीन option में है तो चीन के बारे में आप जानते ही है सवाल सब ठीक है अब यहाँ चीन से क्या क्या सवाल पूछ सकता है जनसंक्या की दृष्टी से विस्व में पहले नंबर पे चीन है और छित्रफल की दृष्टी से चीन जो है विस्व का चौथा बड़ा देश है आप याद रखेगा ठीक है चले तो अब अगला सवाल देखेंगे यहाँ पर आंसर क्या होगा चेपू किसका एक अनूठा सांस्कृतिक परतिक है नेपाल याद रखेगा क्लास को एक बार फटा फट लाइक और सेर कर दीजे ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सके अगला सवाल भारत के किस राज़े पर अहूम वंस का सासन था तो आपको बताना है भारत के किस राज़े में अहूम वंस का सासन था तो आप जानते हैं औसे अहूम औसे आसाम तो अहूम वंस का सासन कहा पर था आसाम में तो याद रखना है कि आसाम में अहो मुवंस का शासन था ठीक है और आसाम से क्या क्या सवाल बनता है पुर्वतर भारत का पहरी किसे कहा जाता है तो आपको याद रखना है पुर्वतर भारत का प्रहरी आसाम को कहा जाता है याद रखना है पुर्वतर भारत का प्रहरी आसाम को कहा जाता है इसके अलावा बांगलादिस और भूटान के साथ लगता है ठीक है तो आसाम जो है वो बांगलादिस के साथ बॉडर सेर करता है भूटान के साथ बॉडर सेर करता है ठीक है तो आसाम को पुर्वत्तर राज्यों का प्रहरी कहा जाता है इसके अलावा आसाम जो है बांगलादिस और भूटा टैगर के लिए फेमस है तो इसको याद रखना हैं खाली कि बंगाल टैगर के लिए फैमस है कौन सा सिखे बंगाल टैगर के लिए फैमस है मानस याद रहेगा मानस मानस ड़ो Charge to Inn कहां पे असाम में और काजी रंगा पूछेगा काजी रंगा तो एक सिंग वाला गेंड़ा के लिए फेमस है काजी रंगा भी आसाम में है और यह वन होर्ण राइनो है वन होर्ण राइनो आप पूरा लिख लिए अच्छे से ठीक है वन होर्ण राइनो के लिए फेमस है कांजी रंगा नेसनल पार्क ठीक है अब यहां लिखा नहीं रहा है तो याद रखेगा वन होर्ण एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है कांजी रंगा नेसनल पार्क और मानस नेसनल पार्क जो है वो बंगाल टाइगर के लिए फेमस है आसाम में है ठीक है और आप जानते हैं डिगबोई डिगबोई कहां पर आसाम में है तेल उत्पादक छेतर है डिगबोई डिगबोई आसाम में है ठीक है कामख्या मंदिर आस चलिए तो भारत के किस राजी पर अहूं वंस का सासंता आसाम राजी पर अहूं वंस का सासंता याद रखेंगे तो क्लास को एक बर फटा फट लाइक और सेर कर दीजे ताकि और भी बच्चे क्लास में आए और क्लास का लाब उठा सकें अगला सवाल निमनलिकित में से भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट कौन सा है तो आपको आंसर करना है कि भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट कौन सा है फटा-फट आंसर कीजिए कि भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट कौन सा है ठीक है तो भारत का सबसे बड़ा container port कौन सा है बताएंगे तो option number B याद रखना है जवाहरलाल नहरू पोट ठीक है तो भारत का सबसे बड़ा container port अगर पूस दे ठीक है तो सही आंसरों का option number B याद रखेगा अब यहां से आपको याद रखना है कि देश का सबसे बड़ा बंदरगा कहाँ पे है मुमबई में याद रखना है कि देश का सबसे बड़ा बंदरगा मुमबई में है और इस सवाल को पूछेगा गुमा भी सकता है कि नहवा सेवा नहवा सेवा या जवाहरलाल नहरू पोट कहाँ पे है इसी को नहवा सेवा भी कहा जाता है ठीक है नहवा सेवा तो नहवा सेवा ठीक है नहवा सेवा या जवाहरलाल नहरू पोट कहां पे है महारास्ट में है और भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट है नहवा सेवा या जवाहरलाल नहरू पोर्ट ठीक है याद रखेगा आप पुछेगा एन्नौर पोर्ट कहां पे है किस राज में है एन्नौर पोट आप कमेंट किजेगा एनौर पोट कहां पे है एनौर पोट है तमिलाडू में याद रखना है एनौर पोट कहां पे है तमिलाडू में है एनौर पोट ठीक है जवाहरला लेहरू पोट कहां पे है तो पढ़ी चुके महारास्ट में है चत्रपती सिवाजी पोट कहां पे आपसे जैसे आपसे पूछेगा कोची पोट कहां पे है कोची बंदरगा कहां पे है तो केरल में याद रखना है कोची पोट कहां पे है केरल में कोची पोट केरल में पारादीब बंदरगा कहां पे है उडिसा में ठीक है तुती कोरीन बंदरगा कहां पे है तुती कोरीन मारमा बंदरगा से त oraz या इसके पूछेगा पोर प्रेषब टो आपको पता है ऐंडमान में है न तो पोर्ट बलेर कहा पर एंडमान में है यतना सवाल याद रखे एग्जाम मेपूशता है कि तुटी कुरीन बंदरगा तमिलाडु में जानतें कांडला बंदरगा कहां कहां पर गुजतरात में और जानते हैं एक केन ज्वारिय बंदरगा तो याद रखना है कांडला बंदरगा गुजरात में है जो कि ज्वारिय बंदरगा है और कांडला बंदरगा जो है मुक्त वैपार छित्रवाला बंदरगा है इंपोर्टेंट सवाल कांडला बंदरगा ज्वारिय बंदरगा है जो कि गुजरात में ठी इसके लावा आपसे पूछेगा सबसे गहरा बंदरगा कौन सा है भारत का सबसे गहरा बंदरगा सबसे गहरा बंदरगा सबसे गहरा पोट कौन सा है तो भारत का सबसे गहरा पोट है विसाखा पटनम पोट कहां पे विसाखा पटनम पोट आप बताएगा विसाखा पटनम प पोट कहां पे है याद रखना है कि भारत का सबसे गहरा पोट है विसाका पत्नम पोट जो कि आंदर प्रदेश में है ठीक है याद रखेगा इंपोर्टेंट सवाल है और भारत का सबसे प्राचीन बंदरगा कौन सा है तो चैन्ने बंदरगा जो है भारत का सबसे प्राचीन है, याद रखना है, और चैने बंदरगा एक कृतिम बंदरगा है, याद रखेगा, ठीक है? तो यहां पर सवाल क्या था? कि भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोट कॉन सा है? तो नहवा सेवा पोट या फिर जवाहर लाल नेहरू पोट, याद रखेगा, तो class को एक बार share कर दीजे ताकि class को support मिल सके, please class को support करें अगला सवाल पवन उर्जा को यांतरिक उर्जा पवन उर्जा को यांतरिक सक्ती, टरबाइन चक्की में परिवर्तित करती है मतलब पूछ रहा है कि पवन उर्जा को टरबाइन किसमे convert करता है ठीक है, टरबाइन जो होता है उसमें पवन उसको लगता है, हवा लगता है हवा लगता तो वो घूमता है तो टरबाइन जो है, वो पवन उर्जा को किसमे convert करता है तो एकदम आसान सवाल है गतिज उर्जा में convert करेगा तो याद रखना है कि पवन उर्जा को टरबाइन जो है या चक्की जो है वो किसमे कनवर्ट करेगा तो गतिज उर्जा में कनवर्ट करेगा ठीक है तो energy into wind turbines convert mechanical power ठीक है kinetic मतलब याद रखना है कि पवन उर्जा को टरबाइन जो है वो किसमे कनवर्ट करेगा गतिज उर्जा मे कौन थे तो आंसर कीजेगा आजाद भारत का दौरा करने वाले पहले रूसी परधानमंत्री कौन थे भारत आने वाले पहले रूस के परधानमंत्री कौन थे आपको याद क्या रखना है option number D निकोलाई बुलगानीन तो याद रखना है कि आजाद भारत में आने वाले पहले रूसी परधानमंत्री कौन थे ठीक है तो निकोलाई बुलगानीन ठीक है तो सौतंत्र भारत का दौरा करने वाले पहले रूसी परधानमंत्री थे निकोलाई बुलगानीन तो आज़ा सवाल कीडों के अध्यन को क्या कहा जाता है तो आप रफटा आंसर कमेंट करने केड़ों के अंत्यों को एन्टमोलोजी कहा जाता है ट्रक्षी के अंत्यों को क्या—— JULY वहांज है याद रखना ए Isra ंबाकि onthropology क्या होता है यादे तो आप कमेंट कर दिजेगा onthropology यहने anthropology बोलते हैं इंथ्रो do जी घ्याता किमें चाहिए थोड़ा हम और आपको बता देते हैं स्ब कीडियों के अध्यन को एंटमो mahdoll ऑग जाताया पक्ष्यों के अध्यन पूछेगा तो घासों के अधिन को एकोस्टोलोजी कहा जाता है एलगोलोजी पूछेगा तो सेवालों के अधिन को एलगोलोजी कहा जाता है साइटोलोजी किसे कहा जाता है साइटोलोजी तो आप जानते हैं साइटोलोजी किसे कहा जाता है कोसिकाओं के अधिन को साइटोल कहा जाता है ठीक है याद रहेगा इकोलोजी क्या होता है तो पौधों का वातावरण से संबंद के अध्यन को इकोलोजी कहा जाता है ठीक है तो पौधों के जो पौधों का वातावरण से संबंद जो होता है उसके अध्यन को इकोलोजी कहा जाता है याद रखना है ठीक है उत्कों के अध्यन को, चैल के अध्यन को साइटूलोजी कहा जाता है, और उत्कों के अध्यन को अध्यन को हिस्doing कहा जाता है, ठीक है उत्को के अध्यन को हिस्टोलोजी कहा जाता है ठीक है लिम्नोलोजी क्या होता है तो जीलो तथा अलवनिये जलिये पात्मों का अध्यन लिम्नोलोजी कहलाता है ठीक है इतना सवाल याद रखे बाकी पोमोलोजी में फलों का अध्यन क्या जाता है फाइकोलोजी में स जाता है तो क्लास को एक बार फटाफट सेर कर दीजे कर दीजिए सबसे लंबे समय तक governor रहने का record किनका है पदमजा नाइडू के पास है तो याद रखना है ठीक है आया समझ में तो answer क्या होगा option number B पदमजा नाइडू सबसे लंबे समय तक राजिपाल रहे हैं आप याद रखेंगे अगर यहां से और सवाल बनेगा क्या बनेगा कि राजिपाल की न्युक्ती जो है वो किस अनुछेद के तहत की जाती है तो याद है तो बताइए राजिपाल की न्युक्ती किस अनुछेद के तहत की जाती है तो आपको याद रखना है अनुछेद 155 अनुशेद 155 के तहत की जाती है और रास्टपती के द्वारा की जाती है और आप जानते हैं कि राजिपाल जो हैं वो रास्टपती के परसाद प्रियंत काम करते हैं अनुशेद 156 में लिखा है कि राजिपाल रास्टपती के परसाद प्रियंत पद धारन करेंगे और अनुसेद 155 में लिखा है कि रास्टपती के द्वारा राजिपाल की नुक्ति की जाएगी ठीक है और आप जानते ही है कि केंदर में जिस तरह से रास्ट का पर्मुक रास्टपती होता है तथा सासन का पर्मुक पर्धान मंत्री होते हैं उसी तरह राज्यों में भी राजिपाल द्वारा जो अध्यादेज जारी क्या जाता है ठीक है अध्यादेज जारी क्या जाता है ठीक है अनुछेद 213 के तहत क्या जाता है राजिपाल अध्यादेज जारी करते हैं अनुछेद 213 के तहत ठीक है त्याद रखना है राजिपाल द्वारा अध्यादेज जारी क्या जाता है अनुशेद 213 के तहद चीक है और रास्टपती द्वारा अध्यादेश जारी क्या जाता है 123 के तद लिग दे रहे हैं बहुत यह सब पढ़ा रहे हैं अगर आप क्लास देख रहें नहीं तो प्लीज क्लास आप रेगुलर देखिए अनुशेद 123 के तहद रास्टपती अध्यादेश जारी करते हैं और अनुशे 213 के तहद राजईपाल अध्यादेश जारी करते हैं ठीक है तो क्लास को एक बार प्लीज सेयर कर दीजेए और लाइक नहीं के हैं तो लाइक कर दीजे अगला सवाल एक वर्स में लोकसभा के सामनिता कितने सत्र आयुजित किये जा सकते हैं तो आपको बताना है एक साल में लोकसभा का सामनिता कितना सत्र आयुजित किया जा सकता है तो बहुत आसान सवाल है ज्यादा हाड भी नहीं है तो बताइए how many sessions of the लोकसभा are normally held in a year तो याद रखना एक वर्स में लोकसभा का सामनेता जो है तीन सत्र आयुजित किया जा सकता है समझ में आया तो आंसर क्या होगा एक वर्स में लोकसभा का सामनेता तीन सत्र आयुजित किया जा सकता है आप याद रखेगा और आप जानते हैं कि लोकसभा जो है निमनिशदन है लोकसभा का जो गठन है अनुछित 81 के तहत किया गया है लोकसभा निमनिशदन है लोकसभा में मैक्सिमम कितना सदस्य हो सकता है लोकसभा का मैक्सिमम सीट कितना है तो 552 है ना और अभी कितना सीट है ये आपको याद रखना है बताइए अभी कितना सीट है याद रखना है कि लोगसभा में मैक्सिमम 552 सदसे हो सकते हैं पर वर्तमान में अभी 545 सदसे हैं तो याद रखना है कि लोकसभा का गठन अनुशेद 81 के तहत किया गया है, लोकसभा निमनिशदन है, लोकसभा में अधिक्तम सीटों की संख्या है 552, लोकसभा में वर्तमान में 545 सदस्य हैं, याद रखेगा, और आप जानते हैं कि 2001 इस्वी में संसर द्वारा पारित 84th अम उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीट है, महरास्ट में कितना लोकसभा सीट है, तो महरास्ट में आप बताएगेगा कितना लोकसभा सीट है, आंदर प्रदेश में कितना लोकसभा सीट है, इंपोर्टेंट है, आंदर प्रदेश में 25 लोकसभा सीट है, महरास्ट में 48 लोकस सब्सक्राइब और आप जानते हैं कि लोग सब्सक्राइब कारिकाल 5 साल होता है लोग सब्सक्राइब को समय से पहले भंकिया जा सकता है है ना? और लोग सब्सक्राइब के शदष्ये बनने के लिए मिनिमं 25 साल की उमर होना आवश्यक है याद रखेगा ठीक है और लोग सब्सक्राइब द्धनविदयक के सम्सि paper करते हैं याद रखेंगे ठीक है और पहले लोग 성भा के अदेक्स कौन थे? तो याद रखना है जि तो याद रखना है पहले लोगसभा के अद्धेक्ष्छ एम अनंद्सैनम आवलंकर अभी कोन सा लोगसभा चल रहा है तो अभी सेत्रवा लोगसभा के अद्धेक्ष्छ Comes VI फिर आपसे पूछेगा लोगसभा की पहली महिला इस्पीकर तो याद रखना है मीरा कुमार लोगसभा की पहली महिला इस्पीकर है मीरा कुमार पंदरवी लोगसभा की अधेक्ष थी सुमित्रा महाजन अभी तक दो ही महिला है जो लोगसभा की अधेक्ष बनी है ठीक है तो तो समझ में आगे एक वर्स में लोगसभा का सामयता कितना सत्र आयोजित होता है तो याद रखना है तीन ठीक है तो इतना ही सवाल था उमीद करेंगे आज का क्लास आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज क्लास को सपोर्ट कीजेगा क्लास को लाइक और शेर अवस्य करें और क्लास में रेगुलर रहें कोई भी डाउट होता है तो कमेंट कीजेगा मिलते हैं आपसे अगले क्लास में उमीद करेंगे जाते जाते आप लोग क्लास को लाइक और शेर अवस्य करेंगे तो आप सभी का तहें दिल से धन्यवाद करते हैं जै हिंद, जै भारत, जै बिये से धन्यवाद